नमस्कार, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है competition Community में। आज के इस वीडियो में हम लोग एनालिसिस करने जा रहे हैं जो छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा 3 मार्च 2020 को बजट प्रस्तुत किया गया था। उस बजट में जो छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा पहले से योजनाएं चलाई जा रही हैं उसमें कुछ प्रावधान किया गया है। इसके अलावा इस बजट में छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा कुछ नई योजनाओं की घोषणा भी की गई है। तो आज के इस वीडियो में इन्हीं कुछ योजनाओं में से कुछ योजना को आज हम चर्चा करेंगे और कुछ योजनाओं को इसके बाद वाले वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग ये देखेंगे कि जो इस साल छत्तीसगढ़ का बजट प्रस्तुत किया गया उस बजट में स्वास्थ्य सेवाओं से संबंधित कौन-कौन सी ऐसी योजनाएं चलाई जा रही हैं जिसमें प्रावधान किया गया है, या फिर 2020 में स्वास्थ्य सेवाओं से संबंधित कौन-कौन सी योजनाओं को शुरू किया गया है। इसके अलावा आज के इस वीडियो में हम लोग ये भी जानेंगे कि छत्तीसगढ़ के यूथ के लिए कौन-कौन से प्रावधान इस साल के बजट में किया गया है। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले स्वास्थ्य सेवाओं से संबंधित जो बजट चलाया जा रहा है उससे रिलेटेड। सबसे पहले नंबर पे मैं यहाँ पर रखना चाहूँगा डॉक्टर खूबचंद बघेल स्वास्थ्य सहायता योजना। हालांकि इसके बारे में मैं आपको पहले भी पढ़ा चुका हूं। इस योजना की घोषणा की गई थी नवंबर 2019 में। योजना शुरू किया गया 1 जनवरी 2020 को, और मैं आपको पहले भी बताया था कि इस योजना में 5 योजनाओं को समाहित किया गया है। इसके अलावा इस साल जो बजट प्रस्तुत हुआ 2020 और 21 का, इस बजट में इस योजना के लिए 550 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। ध्यान रखिएगा, स्वास्थ्य सेवाओं से संबंधित ये सबसे इंपॉर्टेंट स्कीम है जो छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा अब चलाई जा रही है। आपका पेपर नंबर 7 में योजनाओं से संबंधित जो आपका टॉपिक है वहां से ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ध्यान रखिएगा, बजट में जो प्रावधान किया गया है वो 550 करोड़ रुपए का किया गया है। इसके अलावा मैं आपको यह बता दूं कि यह योजना कौन-कौन से परिवार को कवर करता है। सबसे पहले वो परिवार जिनके पास में प्राथमिकता या अंत्योदय राशन कार्ड है, उन परिवारों को प्रति वर्ष 5 लाख रुपए तक का हेल्थ कवर फ्री में प्रदान करता है। इसके अलावा वो परिवार जिनके पास में सामान्य राशन कार्ड है, उन परिवारों को 50,000 रुपए प्रति साल हेल्थ कवर फ्री में प्रदान करता है और यह छत्तीसगढ़ के कुल 65 लाख परिवारों को कवर करता है। तो ये हो गया पहला स्कीम, कौन सा? डॉक्टर खूबचंद बघेल स्वास्थ्य सहायता योजना। इसके बाद जो दूसरा स्कीम है वो है मुख्यमंत्री विशेष स्वास्थ्य सहायता योजना। इस योजना की घोषणा भी पहले वाले योजना के साथ में ही किया गया था। कब? नवंबर 2019 में। शुरू कब किया गया? जब पहला वाला स्कीम शुरू किया गया था उसी दिन दूसरा वाला स्कीम भी शुरू किया गया, मतलब 1 जनवरी 2020। इस योजना में उन परिवारों को कवर करता है अगर किसी परिवार के किसी सदस्य को ऐसी कुछ क्रिटिकल बीमारी हो जाए तो मुख्यमंत्री विशेष स्वास्थ्य सहायता योजना के जरिए 20 लाख रुपए तक का आपको प्रत्येक साल हेल्थ कवर दिया जा सकता है। और इसके लिए जो बजट में प्रावधान किया गया है वो 50 करोड़ रुपए का किया गया है। तो ये हो गया आपका दूसरा सबसे महत्वपूर्ण स्कीम जो कि शुरू कब हुआ, 1 जनवरी 2020 से, और बजट में किस प्रकार से प्रावधान किया गया है वो ध्यान रखिएगा। और इसके अलावा कौन-कौन से परिवारों को ये कवर करता है इसके बारे में भी आप लोगों को ध्यान रखना होगा। इसके बाद तीसरा योजना आ जाता है मुख्यमंत्री सुपोषण अभियान। इस अभियान के बारे में हम लोग जानते हैं और इस अभियान से रिलेटेड क्वेश्चन भी आ चुका है। ये अभियान शुरू कब किया गया? 2 अक्टूबर 2020 को पूरे प्रदेश में शुरू किया गया। हालांकि ये बहुत पहले से चला आ रहा था, लेकिन बस्तर के क्षेत्र में सिर्फ चल रहा था। लेकिन 2 अक्टूबर 2020 से इस योजना को पूरे प्रदेश में शुरू कर दिया गया। कुपोषण को खत्म करने के लिए छत्तीसगढ़ सरकार का ये एक विशेष पहल है सुपोषण अभियान। और इस साल जो बजट में प्रावधान किया गया है इस योजना के लिए, इस कैंपेन के लिए, वो किया गया है 5 करोड़ रुपए का। ध्यान रखिएगा, मेंस में आप वैल्यू एडिशन कर सकते हो इन आंकड़ों का, ठीक है। तो चलिए इसके बाद बढ़ते हैं स्वास्थ्य सेवाओं से संबंधित चौथी स्कीम की तरफ। इसके बाद जो चौथी स्कीम है वो है महतारी जतन योजना। इस योजना को शुरू कब किया गया था? मई 2017 में। और इस साल इस योजना में 31 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। इस योजना का उद्देश्य क्या है? गर्भवती महिलाओं में पोषण की कमी ना हो, इसी उद्देश्य के साथ में इस योजना को शुरू किया गया था। यानी कि गर्भवती महिलाओं को पौष्टिक खाना मिल सके, इसलिए इस योजना की शुरुआत हुई थी। कब? मई 2017 में। और प्रावधान कितने करोड़ रुपए का किया गया है वर्ष 2020 और 21 के बजट में? ध्यान रखिएगा 31 करोड़ यानी कि 31 करोड़ रुपीस का प्रावधान किया गया है। इसके अलावा नेक्स्ट स्कीम आ जाता है हमारा स्वास्थ्य सेवाओं से संबंधित ही, वो है विशेष पोषण आहार योजना। यह विशेष पोषण आहार योजना है जो बच्चों में कुपोषण की समस्या हो गई या फिर जो महिलाओं में एनीमिया की समस्या हो गई, जो आपका सुपोषण अभियान चलाया जा रहा है और जो भी छत्तीसगढ़ में पोषण से संबंधित स्कीम्स चलाए जा रहे हैं, वो सारे स्कीम्स इसमें मिल जाते हैं। और इसमें जो प्रावधान किया गया है आपका टोटल सात सौ छियासठ करोड़ रुपए का किया गया है। तो ध्यान रखिएगा, अगर कभी भी माल न्यूट्रिशन को ख़त्म करने के लिए छत्तीसगढ़ सरकार के पहल की बात हो या फिर एनीमिया को ख़त्म करने के लिए छत्तीसगढ़ सरकार के पहल की बात हो या हेल्थ सेक्टर से रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछा जाता है तो वन बाय वन यहाँ पर आप ऐड कर सकते हो वैल्यू एडिशन के तौर पर। इसके अलावा अगर डायरेक्ट क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं तो आप उसके लिए प्रिपेयर रहिएगा, ठीक है। तो ये सब जो है छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा स्वास्थ्य सेवाओं से संबंधित स्कीम्स चलाए जा रहे हैं। इसके बाद जो अगली योजना है वो है मुख्यमंत्री हाट बाजार क्लिनिक योजना। इस योजना की शुरुआत कब हुई? 2 अक्टूबर 2019 को। आप लोगों को पता है ना, मैंने पहले भी पढ़ाया है। 2 अक्टूबर 2019 को छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा 5 योजनाओं की घोषणा की गई थी और 5 योजनाओं में से 2 योजना जो है आपके इस साल के प्रीलिम्स एग्जाम में पूछा गया है, तो मेंस में भी पूछे जाने की बहुत अधिक तक संभावना है, इसीलिए तैयार रहिएगा। तो मुख्यमंत्री हाट बाजार क्लिनिक योजना का उद्देश्य क्या था? जो दूर दराज वाले एरिया हैं जहां पर हाट बाजार लगते हैं वहीं पर स्वास्थ्य की सुविधा पहुंचाया जा सके, इसलिए पूरे प्रदेश में हाट बाजार क्लिनिक योजना की शुरुआत की गई थी 2 अक्टूबर को, और इसके लिए जो बजट में इस साल प्रावधान किया गया है वो 11 करोड़ रुपए का किया गया है। क्लियर है। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट स्कीम आ जाता है वो है मुख्यमंत्री शहरी स्लम स्वास्थ्य योजना। इस योजना को भी शुरू कब किया गया था? 2 अक्टूबर 2019 को। ठीक है, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट हो सकता है। और इस योजना के अंतर्गत में अब तक 3500 स्वास्थ्य शिविर लगाए जा चुके हैं और इसमें लगभग 17 लाख लोगों का इलाज किया जा चुका है। ठीक है, ध्यान रखिएगा। और बजट में कितने का प्रावधान किया गया है इसमें अलग से कोई मेंशन नहीं किया गया है। बस इतना ध्यान रखिएगा कि स्वास्थ्य सेवाओं से संबंधित जो स्कीम चलाए जा रहे हैं उसमें आपका एक स्कीम है मुख्यमंत्री शहरी स्लम स्वास्थ्य योजना। नाम से क्लियर है, जो शहरी क्षेत्र में स्लम एरिया है उस एरिया में बेहतर स्वास्थ्य सेवाएं पहुंचाई जा सके, इसलिए इस योजना को शुरू किया गया था। चलिए इसके बाद स्वास्थ्य सेवाओं से संबंधित ही जो आठवां स्कीम आ जाता है वो है आपका बस्तर मलेरिया अभियान। हालांकि यह अभियान जो है सिर्फ बस्तर क्षेत्रों तक ही सीमित है, जैसे कि नाम से ही क्लियर है, लेकिन यह अभियान जो है नेशनल न्यूज़ में भी बहुत दिन तक सुर्खियों में रहा था, तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, आपसे परीक्षा में पूछे जाने की संभावना बढ़ जाती है। तो क्या है ये बस्तर मलेरिया अभियान? बस्तर में मलेरिया को मुक्त करने के लिए इस अभियान को शुरू किया गया। कब शुरू किया गया? इसका प्रथम चरण शुरू हुआ आपका 15 जनवरी 2020 को, जो कि आपका चला 14 फरवरी 2020 तक। ये इसका प्रथम चरण है। आने वाले समय में इसका दूसरा और तीसरा चरण भी चलाया जाएगा। डेट अभी फाइनल नहीं है लेकिन चलाया जाएगा। तो ध्यान रखिएगा, मलेरिया मुक्त बस्तर अभियान, जिसके तहत में लाखों लोगों का ब्लड सैंपल लेकर मलेरिया का टेस्ट किया गया और इसके अलावा बहुत सारे लोगों का इलाज भी किया गया। तो इस तरह से आप ध्यान रखिएगा मलेरिया मुक्त बस्तर अभियान के बारे में भी। तो इस प्रकार से जो मैंने स्वास्थ्य सेवाओं से संबंधित 8 योजनाओं का जो नाम बताया और जिस प्रकार से उसमें प्रावधान किया गया है, आप लोग इसको बिल्कुल ध्यान से याद रखिएगा, क्योंकि अगर स्वास्थ्य सेवाओं से संबंधित, कुपोषण से संबंधित, एनीमिया से संबंधित अगर आपसे प्रश्न पूछे जाते हैं तो आप इन योजनाओं का इस्तेमाल जरूर कीजिएगा। ठीक है, चलिए इसके बाद हम लोग छत्तीसगढ़ में युवाओं के लिए सरकार क्या-क्या कर रही है और इस बजट में किस प्रकार से प्रावधान किया गया है उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले अगर मैं छत्तीसगढ़ सरकार की पहल की बात करूं या फिर इस बजट में प्रावधान की बात करूं तो वो है आपका राजीव युवा मितान क्लब योजना। इस योजना को इस बजट में ही अनाउंस किया गया है। हालांकि इसका अनाउंसमेंट पहले भी किया गया था, लेकिन इसी बजट के बाद इस योजना को शुरू किया गया है। इसका लक्ष्य है पूरे प्रदेश में 15,000 युवा मितान क्लब खोले जाने का, ताकि जो स्पोर्ट्स से जुड़े हुए लोग हैं या फिर जो युवा हैं उनको खेल के प्रति प्रोत्साहित किया जा सके, उनको राज्य स्तरीय, राष्ट्रीय स्तरीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहचान दिलाया जा सके। और इसके लिए बजट में प्रावधान किया गया है 50 करोड़ रुपए का। तो ध्यान रखिएगा राजीव युवा मितान क्लब योजना के बारे में।
इसके बाद जो नेक्स्ट आ जाता है युवाओं के लिए छत्तीसगढ़ सरकार ने इस बजट में क्या-क्या और रखा है, तो युवा महोत्सव। आप लोगों को पता है कि प्रत्येक साल छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा अलग-अलग स्टेजेस में युवा महोत्सव मनाया जाता है और फाइनल स्टेज होता है आपका राज्य स्तरीय। ठीक है, चलिए आपसे एक प्रश्न है कि इस साल युवा महोत्सव का समापन कब हुआ? इसका जवाब आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा। तो युवा महोत्सव प्रत्येक वर्ष और बेहतर तरीके से आयोजित किया जा सके, युवाओं को और अवसर प्रदान किया जा सके, इसीलिए इस साल इस बजट में युवा महोत्सव के लिए 5 करोड़ रुपए का प्रावधान रखा गया है। छत्तीसगढ़ में खेल को बढ़ावा मिल सके, यहाँ के युवाओं को प्रोत्साहित किया जा सके खेल के प्रति, इसके लिए छत्तीसगढ़ खेल विकास प्राधिकरण का भी गठन किया गया है, जिसके अध्यक्ष कौन है? मुख्यमंत्री। उपाध्यक्ष कौन है? जो युवा और खेल मंत्रालय के मंत्री हैं उमेश पटेल, वो इसके उपाध्यक्ष हैं। और इसके अलावा जितने भी मंत्री हैं वो इस खेल विकास प्राधिकरण के सदस्य हैं। मैं पहले भी बता चुका हूं, तो इस बात से भी ध्यान रखिएगा कि छत्तीसगढ़ में अगर युवा से संबंधित प्रश्न पूछा जाता है कि छत्तीसगढ़ सरकार युवाओं के लिए क्या-क्या कर रही है, तो आप इस विकास प्राधिकरण का मेंशन जरूर कीजिएगा। वैल्यू एडिशन बहुत अच्छा होगा, बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे। ठीक, चलिए इसके बाद नेक्स्ट जो स्कीम आता है वो है मुख्यमंत्री खिलाड़ी प्रोत्साहन योजना। नाम से ही क्लियर है, खिलाड़ियों को प्रोत्साहित करने के लिए, खेल के क्षेत्र को प्रोत्साहित करने के लिए इस योजना को शुरू किया गया है और इसमें जो प्रावधान है वो आपका 10 करोड़ रुपए का किया गया है। ठीक है, और इस योजना के तहत में जो खिलाड़ी हैं उनको राष्ट्रीय स्तर पर प्रोत्साहित किया जाएगा, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जाने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा। अगर उनको ट्रेनिंग की आवश्यकता है तो उनको ट्रेनिंग प्रोवाइड करवाया जाएगा। तो इस तरह से हमने आज स्वास्थ्य सेवाओं से संबंधित छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा जो 8 महत्वपूर्ण योजनाएं चलाई जा रही हैं और इस साल के बजट में जो 8 प्रमुख योजनाओं में प्रावधान किया गया है वो चर्चा की है। इसके अलावा हमने ये भी जाना कि छत्तीसगढ़ सरकार इस साल के बजट में युवाओं के लिए क्या-क्या करने वाली है या फिर उनके लिए किस प्रकार से प्रावधान किया गया है, ये हमने जाना। इसके अलावा और भी बहुत सारी योजनाओं के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे अगले वीडियो में। अगले वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे कि कृषि, पशुपालन या फिर मछली पालन या फिर सिंचाई से संबंधित छत्तीसगढ़ सरकार ने कौन-कौन सी योजना में कितने का प्रावधान किया गया है और अगर फिर कोई नई योजना शुरू की गई है तो वो योजना किस प्रकार से है, किन क्षेत्र के लोगों को कवर करता है। तो इसके साथ ही इस साल के बजट में जितनी भी योजनाओं में प्रावधान किया गया है या जितनी भी योजनाओं की घोषणा की गई है उन सब के बारे में हम लोग इस सीरीज में चर्चा कर लेंगे। तो इस वीडियो को खत्म करने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि अगर आप घर बैठे अपने समय को बेहतर तरीके से यूटिलाइज करना चाहते हो, अपनी जो पढ़ाई की कंसिस्टेंसी है अगर आप चाहते हो कि वो ब्रेक ना हो, अगर आपका जो फ्लो है वो ना टूटे, तो आप घर बैठे तैयारी कर सकते हो हमारे इस मोबाइल कोर्स के माध्यम से, जो कि अभी फ़िलहाल आपको बयालीस सौ रुपये पे करना पड़ता था पहले, वो मात्र तीन हज़ार रुपये में अवेलेबल है।
अगर आप अलग अलग सब्जेक्ट वाइज भी परचेस करना चाहते हो तो अलग अलग सब्जेक्ट वाइज भी परचेस करके पढ़ सकते हो, लेकिन पढ़ो, ठीक है। घर में यूं ही समय को व्यर्थ ना करें, पढ़ते रहें, क्योंकि जब आपकी एक बार कंसिस्टेंसी ब्रेक हो जाएगी ना, तो उस कंसिस्टेंसी को वापस से मेंटेन करना बहुत मुश्किल होता है। मैंने आपको पहले भी एक एग्जांपल दिया था ना, मान लो कि आप एक बंद अंधेरे कमरे में बंद हो और जैसे ही अचानक से रोशनी में जाते हो तो कुछ देर के लिए आपकी आंखें खुलती ही नहीं है। तो ठीक वैसे ही यह माहौल है कि अगर आप चार दीवारी में बंद हो, अचानक से बाहर जाओगे और सोचोगे कि पहले मैंने कुछ नहीं किया और अब कंसिस्टेंसी वापस फ्लो में आ जाए, तो नहीं आएगा। तो घर में रहकर ही पढ़ाई कीजिए, सारे सब्जेक्ट को कवर किया गया इस मोबाइल कोर्स में। तो अगर आप चाहते हो कि बेहतर तरीके से पढ़ाई हो तो सिर्फ तीन हज़ार रुपये में इस मोबाइल कोर्स को परचेस करो और घर में रहकर पढ़ो, ठीक है। तो stay home, study at home. इसके अलावा आप हमसे अपडेटेड रहने के लिए हमारा फेसबुक पेज competition community को लाइक कर लीजिएगा, फॉलो कर लीजिएगा। वहाँ पर भी जो इम्पोर्टेंट कुछ अपडेट होते हैं या कुछ जानकारी होती है हम लोग पोस्ट किया करते हैं। इसके अलावा आप हमारे Telegram Channel से जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक और फेसबुक का लिंक दोनों डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, वीडियोस का नोटिफिकेशन अवेलेबल करवाया जाता है, तो Telegram Channel से भी जुड़ जाइएगा। और हाँ, वीडियो लाइक, शेयर और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you, thank you very much.
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए competition community के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।